कि यह जब लोग दोस्तों सम्मान के साथ आपका नए व्लोग में स्वागत है मैं अभी जिम से आया हूं और भूट ज्यादा भीजण वाली भूग लग लग रही है आज क्या है कि थोड़ा सा लेट उठाता मैं तो जिम में बहुत जली जली यहां से गाया क्योंकि साड़े दस बजे मेरी नीन खुली मतलब दस बजे नीन खुली और साड़े दस बजे में जिम पहुझ गया था और मैंने प्री वरकाउट मील में शरीफ ठी बनाना लिए थे प्री बनाना लेके मैं जिम पहुझ गया था आज यह थोड़ा सा लेट नीन खुली फजर की नमास को मैंने पढ़ ली थी फजर की नमास पढ़ने के बाद मुझे नीन लग गई तो मैं चला गया था सोने तो फिर एकदम नीन लग गई तो मैं उठनी बार और मेरी दस बज नीन खुली तो फटाक्स में जिम ड़ा केले खाके और अभी वर्टाउट कर गया हूं आज चेस्ट डेट था मेरा चेस्ट का वर्टाउट किया मैंने और बहुत ज्यादा भीशन भूख लग भी फटाफट मील बनाते हैं मस्त मील बनाते हैं तो दोस्तों हमारा आमलेट ब जली से इसे खाएंगे क्योंकि बहुत ज्यादा भीशन भूख लग रही है मुझे और यह हमारा ओमलेट बनके रेडी हो चुका है तो चलते हैं और इसमें हमारे जो हैं चने चिक पीस हो रहा है है रेडी मतलब बॉइल हो रहे हैं दानियल आप खाओगी अपना एंदा खा मेगी अच्छी नहीं होती है मेगी से पेट दर्द करता है पेट दुपता है मेगी से अपन यह खाएंगा एक बहुत टेस्टी यमी है लिपिस्थिक लागाई थी कोई दिक्कत नहीं आपकी लिपिस्थिक खराब नहीं होगी खकागी चलो दोस्तों जली से हम खाते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा भीशन भूग लग रही है बिस्मिल्ला बरकति लाग शरी में जाली कि दानियल आप क्या कर रही हूं अलीप पढ़ रही है और चुलाव दिन दानियल आप यालीप पढ़ रही है अलीप पर रही हो पढ़के बताओ थो थो अलीप बेर चाहीं पर रही हो और चाहीं घाटून देखते देखते पढ़ रही हो अप पढ़ो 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 ना अरे तो अलीब है तो पढ़ो ना पढ़के बताओ ना आपको पढ़ना आता है क्या करनों है कर दो है कना है क्या हुआं क्या हुआ क्या हुआ हुआ है Defi Teeridas क्या हुआ है ऐफित्य। है ? क्या हुआ क्या हुआ बस हो गھर मी लग रही है अश्यार आप तो पढ़के बता दो हमें एक बर काटून ज्यादा देख रही हूं पढ़तो हूं नहीं दोस्तो चलते हैं मार्केट थोड़ा सा काम है बीवी को भी फार्म डालना है दो जो हमारा काम है उसे भी फिनिश कर लेते हैं तो चलते हैं जिन बोलने वाला में वह तो मुझसे लिखल गया मेरे ताकि मार्केट जाना है थोड़ा सा काम है उसको फिनिश कर लेते हैं दोस्तों धूब बहुत ज्यादा भीशन वाली हो रही है और बहुत ही सनी डे है आज गर्मी ज्यादा है आज तो चलते हैं मार्केट का काम निप्टा ले फटा फट पाम डलवाना है हाज तो पाम को डलवाते हैं रेन बसेरे में बड़ी अम्मी भी आगई हैंगी दानियल को खुद मज़े आ रहे हैं यादर खेल रहे हैं दानियल गिरना मत दानियल गिर मत जाना जूला नहीं है यह दोस्तों असर की अज़ान हो चुकी है तो नमास का टाइम हो गया है नमास पढ़ने जाओंगा मैं और अभी में मार्केट से आने के बाद थोड़ी जब सोने के लिए लेट गया था हूं बाकी बिल्कुल भी नीम नहीं लगी मेरी एक सेकंड भी नीम नहीं आई हैडेक तो हो रहा था बड़ा सा आज हैडेक भी हो रहा था तो मैंने सोचा कि थोड़ा सा आराम कर लेते हैं लेट लेते है तो मैं विस्तर बेगा तो मुझे बिल्कुल भी नीम नहीं आई और मैं अभी नहां दो के फ्रेश हो गया हूँ नमाज के लिए जा रहा हूँ और फिर उसके आने के बाद एक मील लोगा क्योंकि अभी बलकी टाइम चल रहा है सिक्स मील लेना पड़ती है सिक्स मील मेरी हो न तो पहले नमाज पड़ी आता हूँ फिर उसके बाद मील बना दोस्तों मौसम फिर पानी जीसा हो गया है बहुत ठंडा हो गया है और हम जा रहे हैं बीवी को लेके पानी बताशे खाने क्योंकि हम दोनों को यह बहुत याद आ रही थी और मैंने ही कहा उन्हें के चलो चलत हैं खाके आते हैं तोड़ा सा जिवान चटकारे मार रही तो चलते हैं पानी बताशे खाने तो दोस्तों पानी बताशे के लिए हम आ चुके है और दोना भाबी भी है और हम सब मिलके आज चुल मचाएंगे तो दोस्तों अपनी मगरिब की नमाज हो चुकी है और मैं अभी ही मार्गेट से आया था मार्गेट से आने के बाद पटाफट में चला गया था नमाज चलिए और मैं आपको दिखाता हूं देखो बारिश हो रही है और माशालला बहुत अच्छा मोसम हो रहा है एकदम ला क्या खाया आपने आज आपका रोजा था फिर आपने क्यों नहुक्त खाना क्या कर दद आनियल कास इते चीज है जेली और चेपस चनूण चैने ऋर चिपस पोली किसने बनाई ती क्यूट शी फापा रुड़ बाउट ने मुझे दोगी आप थोड़ा सा भी टेस्ट करवा जो आप अकेली खाऊगी पेपापी को नहीं खिलाऊगी चेलाओ खालो पेपापी खोड़ा सा एक बाइट लेलो पेपापी एक बाइट ले लो एक बाइट ले लो थेंक यू बोलो प्याप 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 तो दोस्तों इश्या की आजान हो गई है नावाद पढ़ने चलीगे और एक भैपरीन मिल लेंगे उसके बाद और फिर उसके बाद हम स्लिपिंग करेंगे क्योंकि बहुत भीचान वाली नीद आरी है मुझे सुबह पांच बजे से उठा हुआ हूँ मैं और अब मैं एक बहतरीन मिल लेना चाहता हूँ बहतरीन मिल के साथ तो नमास पढ़के आते मिल लेंगे और फिर स्लिपिंग करेंग है और इसे खाके जली से सुखेंगे क्योंकि बहुत ज्यादा तेजद दीन दा रही है और भूग भी बहुत लंग रही है तो जली से इस मिल इस मिल को फिनीश करते हैं और इसके बाद स्लिपिंग करेंगे तो दोस्तों । आज के लियो नएач के तो लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए तब तक के लिए शबाख है